गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं T S Meena, T S academy में आपका स्वागत है। आज का अगला पार्ट, आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। किसी त्रिभुज त्रिभुजनुमा क्षेत्र की भुजाएं 26 मीटर, 28 मीटर और 30 मीटर हैं। प्रत्येक शीर्ष पर 7 मीटर, प्रत्येक शीर्ष पर 7 मीटर लंबी रस्सी द्वारा भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो। ठीक है, इधर देखो यार, क्या कहा उसने कि बिना चरा हुआ भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ठीक ठीक है, एरिया देखो, सबसे पहले तो सबसे पहले तो एरिया एक त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा, सबसे पहले तो अपने को एस निकालना है। एस निकालने के लिए सबसे पहले क्या करना है, एस निकालते हैं, एस निकालते हैं, इसको जोड़ो है twenty six plus twenty eight plus thirty, इन सभी को जोड़ा मैंने तो आया 42। ठीक है, यानी सॉरी इसका पेरीमीटर आया है तो पेरीमीटर इतना आया, पेरीमीटर आया तो एस का मान कितना होगा, पेरीमीटर बाय टू। ठीक, यानी एस इक्वल आया मेरे twenty sorry forty two, forty two आया और ये है 84। ठीक है, सॉरी सॉरी गलती हो गई ना, आया कितना 42। ठीक ठीक है, तो एरिया कितना हो जाएगा, एरिया देखो सबसे पहले एरिया हो जाएगा, एरिया हो जाएगा, ठीक है, एरिया कितना आएगा, एरिया आएगा forty two into forty two में से ट्वेंटी सिक्स, फोर्टी टू में से सॉरी फोर्टी टू में से थर्टी गया तो आएगा ट्वेल्व, फोर्टी टू में से ट्वेंटी एट गया तो आएगा फोर्टीन, और फोर्टी टू में से ट्वेंटी सिक्स गया तो आएगा सिक्सटीन। ठीक है, और ये रूट में यही एरिया है। ए इक्वल आ जाएगा सभी का सिक्स इंटू सेवन लिख सकता हूँ, सिक्स इंटू टू लिख सकता हूँ, टू इंटू सेवन लिख सकता हूँ और फोर इंटू फोर लिख सकता हूँ सिक्सटीन को। ठीक ठीक है, तो यहाँ से बाहर क्या आएगा, एक तो सेवन आएगा, एक सिक्स आया एंड एक टू आया एंड एक फोर आया। ठीक है, ये दो बार है, एक बार आ गया, ये दो बार है, एक बार आ गया, ये दो बार है, एक बार आ गया, दो। ठीक है, टोटल आपका आंसर आएगा इसमें थ्री थ्री सिक्स। ठीक, टोटल एरिया ये आया, लेकिन उसने कंडीशन रखी कि प्रत्येक शीर्ष पर सात मीटर लंबी सीधी रस्सी। ठीक है, ठीक, अब जो भाग इसको घटाना पड़ेगा, टोटल एरिया में से उसको घटाओ तो बिना चरा हुआ भाग आ जाएगा। ठीक है, तो ये कितना आएगा पाई आर स्क्वायर. ठीक, ये किसका एरिया, इसका, यानी ए इक्वल आएगा twenty two by seven into R seven into seven by two. ठीक है, इससे ये गया, ये से गया ये, यानी एरिया कितना आया, एरिया जिस पे वह चढ़ सकते हैं इतना, तो बिना चढ़े हुए टोटल माइनस सॉरी बिन सॉरी सॉरी ठीक है, तो बिना चरे हुए भाग कितना आएगा, इसमें तो ये घटा दो तो कितना आएगा, सिक्सटीन में से सेवन गया तो आएगा नाइन, या ट्वेल्व में से फाइव गया टू और two, two four two fifty nine इसका एरिया आएगा जिस पर जो है वो क्या है, जिस पर गायें नहीं चरी गई हैं। तो ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आएगा आपका आंसर। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा है। अगला क्वेश्चन देखो, बोल रहा है एक समबाहु त्रिभुज एबीसी की भुजाएं ए बी और ए सी पर दो माध्य पी और क्यू इस प्रकार हैं कि पी क्यू समांतर है बी सी के, पी क्यू बराबर फाइव है, तो कोण ए पी क्यू। देखो एक समबाहु त्रिभुज है अपने पास, समबाहु त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर, जिसका प्रत्येक कोण साठ डिग्री होता है। ठीक है, ये है ए, ये है बी और ये है सी। ठीक, उसने कहा कि दोनों के मध्य बिंदु ए बी का मध्य बिंदु पी है और ए सी का मध्य बिंदु क्यू है। ठीक है, कहा ना उसने मध्य बिंदु, दोनों का मध्य बिंदु, जब मध्य बिंदु ये है या जब ये पाँच दिया है, जब मेरी बात सुनो ये पाँच है, दोनों का मध्य बिंदु है, जब ये बराबर है तो ये भी एक समकोण त्रिभुज बनेगा जिसकी भुजा इसकी भी पाँच होगी, इसकी भी पाँच होगी। बस किसका एरिया निकालना, एरिया निकालना है मेरे को, सॉरी एरिया निकालना ए पी क्यू, ये वाला कितना आएगा, रूट थ्री बाई फोर, यही आएगा ना, root three by four, root three by four into side कितना है पाँच, पच्चीस। आंसर कितना आएगा, आंसर आएगा पच्चीस रूट थ्री बाई फोर, ठीक है, सेंटीमीटर का स्क्वायर। यही इसका एरिया आ गया, यही इसका एरिया आ गया पच्चीस root three by four, option number C correct answer है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि एक ट्रायंगल है एबीसी में, ओ केंद्रक तथा ए डी बी ई और सी एफ माध्यिकाएं हैं, तो कोण ए ओ ई फिफ्टीन सेंटीमीटर है, चतुर्भुज बी डी एफ। देखो ये क्या कहा उसने, केंद्रक ये है, इसकी माध्यिका है। जिस प्रकार इधर देखो ये आपका ट्रायंगल है, ए है, बी है और ये सी है। ठीक है, ठीक ठीक है। इसने क्या कहा कि ए डी इसकी माध्यिका, देखो ये इसकी माध्यिका है ई, उसी प्रकार बी की माध्यिका ई है, उसी प्रकार सी का जो माध्यिका आएगी वह एफ है। ठीक है यार मेरी बात सुनो, ये एंगल बराबर होगा, ये एंगल बराबर होगा, ये एंगल बराबर होगा। इधर देखो अगर ये क्या कह रहा है ए ओ ई, ये वाला यहाँ पर ओ है, ए ओ ई ये कितना है फिफ्टीन। यार मेरी बात सुनो, जब ये माध्यिका है इसका तो ये भी तो फिफ्टीन होगा, जब ये फिफ्टीन होगा तो शीर्षाभिमुख कोण से ये भी तो फिफ्टीन होगा, ये पूरा कितना हो गया थर्टी, तो ये भी तो पूरा शीर्षाभिमुख कोण से जितना एंगल ये होगा जितना एंगल ये भी होगा। ठीक, तो क्या कौन सा पूछा उसने एरिया, एरिया पूछा है B D O F, B D B D O F ये होगा, और ये कितना होगा, two into multiply A O E, इसका दुगुना हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई फिफ्टीन इक्वल कितना आया, थर्टी सेंटीमीटर का स्क्वायर। कितना एरिया आएगा, थर्टी सेंटीमीटर का, ठीक। Option number B correct answer है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि यदि 10 सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज एबीसी में भुजा बीसी को बिंदु बी और डी द्वारा तीन बराबर भागों में बांटा जाता है। देखो इस प्रकार से है मेरा एबीसी, एबीसी इस भागों में है, ए बी और सी, इनको तीन बराबर भागों में डिस्ट्रीब्यूट किया, ये लो तीन बराबर भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, ठीक है, ठीक। यार इनको तीन बराबर भागों में अगर मैं इससे माध्यिका डालूँ तो ये माध्यिका यहाँ पे आएगी, ठीक, ये माध्यिका यहाँ पे आएगी, ठीक, ये डी है और ये कितना है, ई है, ठीक, तीन बराबर भागों में बांटा। तो यार मेरी बात सुनो, ये दस होगी, ये दस होगी और ये भी तो पूरी दस होगी, तीन बराबर भागों में बांटा इसको। यार ये दस होगी तो ये डिस्टेंस तो पाँच होगी ना, यहाँ से यहाँ तक, ये भी पाँच होगी, ठीक, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं कि मेरे को क्या ये वाली डिस्टेंस चाहिए, तो क्या हुआ कि इस पूरी में से ये कितनी पाँच है और इसका दसवां का तीसरा भाग इसमें से घटा दूँ तो मेरी ये डिस्टेंस आ जाएगी। भाई ये डिस्टेंस जो है मेरी ये वाली डिस्टेंस ये कितनी होगी, ये, ये आधा जो है इसका तीसरा हिस्सा, दस का तीसरा हिस्सा घटा दूँ, ये टोटल दस का तीसरा हिस्सा है ना, तो इसमें से पाँच में से दस का तीसरा हिस्सा, ये पाँच है, इसमें दस का तीसरा हिस्सा, ठीक है, ये घटा दूँ, यानी ये डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, ये डिस्टेंस मैंने मान ली एल है, तो एल बराबर कितना हो जाएगा, फाइव माइनस इस दस का तीसरा हिस्सा घटा दूँ इसमें से, तो कितना आ जाएगा, एल बराबर आएगा फाइव बाई थ्री। ये एल का मान कितना है, फाइव बाई थ्री, और ये जो भुजा है ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी देखो दस और ये पाँच, इसका आ जाएगा तो फाइव रूट थ्री, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम से, पाइथागोरस थ्योरम से ये तो फाइव रूट थ्री, ठीक ठीक। उसने क्या कहा, उसने क्या कहा कि ए डी की लंबाई, ये लंबाई, जब ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है तो क्या ए डी आ जाएगा, ए डी कैसे आएगा, ये ए डी का स्क्वायर बराबर ये फाइव रूट थ्री इसका आएगा स्क्वायर माइनस नहीं सॉरी प्लस कितना आएगा फाइव बाई थ्री इसका होल स्क्वायर, इतना ही आएगा, ठीक। तो ए डी का स्क्वायर बराबर ये कितना आ जाएगा, ये आएगा पचहत्तर प्लस ये कितना आएगा पच्चीस बाई नाइन, ऐसा ही आएगा, ठीक ठीक है। ए डी का स्क्वायर बराबर इसको जोड़ेंगे तो ये पच्चीस बाहर आएगा, सॉरी पच्चीस कॉमन ले लिया, तीन नम सत्ताईस ने अट्ठाईस बाई नाइन आ जाएगा। तो देखो यहाँ से अगर मैं स्क्वायर हटाता हूँ तो यहाँ से एक तो फाइव बार आएगा, यहाँ से टू बार आएगा, नीचे से थ्री आएगा और यहाँ पर रूट सेवन बचेगा। यानी आंसर मेरा ए डी बराबर आया ten root seven by three.
Ten root seven by three ये मेरा आंसर आया। तो option number C correct answer है। ठीक है, आगे देख देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, किसी त्रिभुज की माध्यिकाएं 9 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर, त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। देखो माध्यिका ये आपका ट्रायंगल है, ठीक है, तो ये ए हुआ, ये बी हुआ और ये सी हुआ। इसकी माध्यिका ये हुई, ए की माध्यिका ये हुई और ये सी की माध्यिका इतनी हुई। ये है 9 सेंटीमीटर, ये है 12 सेंटीमीटर और ये है 15 सेंटीमीटर। यार उसने क्या कहा कि माध्यिका, इसका एक फॉर्मूला होगा। देखो ओवरऑल एबीसी का, इस एबीसी का क्षेत्रफल, एबीसी का क्षेत्रफल कितना होगा, इस एबीसी का क्षेत्रफल होता है कि four by three, four by three into माध्यिकाओं का एरिया क्या होगा, माध्यिका, माध्यिका द्वारा, माध्यिका द्वारा बनाया गया, बनाया गया क्षेत्रफल, माध्यिका द्वारा बनाया गया क्षेत्रफल, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला होता है कि शॉर्ट में जब माध्यिका दी हुई हो तो पूरे का एरिया कैसे निकालते हैं, फोर बाई थ्री इंटू माध्यिका द्वारा बनाया गया क्षेत्रफल, माध्यिका द्वारा बनाया गया कुल मिला के। देखो अगर मैं इसको ऐसे बनाता हूँ, ऐसे बनाता हूँ, ये नाइन और ये ट्वेल्व, तो ये आएगा फिफ्टीन, ठीक। अगर तीन कॉमन लूँ तो तीन चार और पाँच ये आएगा, ठीक। इसका और इसका मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव करोगे, ठीक, तो ये कितना आएगा दो सौ पच्चीस। कहने का ये मतलब हुआ, कहने का ये मतलब हुआ कि इसका स्क्वायर करो, इसका स्क्वायर दोनों में ट्रिपल एट बनेगा, ट्रिपल एट बनेगा, यानी एरिया कितना आएगा ये इंटू ये, ठीक। तो फोर बाई थ्री, ठीक है, और मल्टीप्लाई वन बाई टू ये आएगा नाइन इंटू ट्वेल्व, ठीक। तीन से कटेगा ये फोर टाइम, दो से कटेगा ये टू टाइम, कितना है इसका मल्टीप्लाई करो कितना आएगा चार नौ छत्तीस दूना बहत्तर, ये बहत्तर सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक। तो ए बी सी का, ए बी सी का क्षेत्रफल कितना आया सेवेंटी टू सेंटीमीटर का स्क्वायर, ऑप्शन नंबर बी। ये इसका ध्यान रखना फॉर्मूला कि ए बी सी का जो एरिया होगा फोर बाई थ्री इंटू माध्यिका द्वारा बनाया गया क्षेत्रफल, ठीक है, ये इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है यदि बत्तीस सेंटीमीटर परिमाप वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसकी भुजा ग्यारह सेंटीमीटर तथा दूसरी दोनों भुजाओं का अंतर इतना है। यार मेरी बात सुनो, इसका परिमाप, त्रिभुज का परिमाप कितना है, तीनों भुजाओं की लंबाई, यानी लंबाई मैंने मान ली ये लेंथ प्लस, ठीक है, और इसकी चौड़ाई, लंबाई, लंबाई चौड़ाई ये है, और दूसरी क्या है त्रिभुज की एक और लंबाई ये है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई ये कितना है, टोटल कितना आया, तीनों भुजाओं की लंबाई कितनी आएगी, ये आएगी थर्टी टू सेंटीमीटर। ये तो इसका परिमाप हो गया, परिमाप हो गया ना। उसने कहा कि मान लिया जाए कि एल बराबर मेरे पास ग्यारह है और एम माइनस एन, इन दोनों का अंतर कितना है पाँच है।
ठीक ठीक है यार, मेरी बात सुनो, अगर एल बराबर मैं यहाँ रख देता हूँ तो ये आएगा eleven plus M plus N equal thirty two, ये उधर जाएगा तो एम एन बराबर इसमें से घटेगा तो ये आएगा ट्वेंटी वन। ठीक, एक तो मेरे पास ये आया दोनों का योग और एक कितना ये आया, इन दोनों इक्वेशनों को ले लो, यानी कुल मिला के ये फर्स्ट और ये सेकंड मान लेते हैं। एक और दो को सोल्व करेंगे तो ये इससे तो ये कट जाएगा, ये कितना है ट्वेंटी सिक्स, यानी एम का मान आया थर्टीन। जब थर्टीन का मान यहाँ रखा तो एन का मान कितना आ जाएगा, एन का मान आ जाएगा एट। ठीक, यानी एक भुजा तो मेरे पास आई गई, एक भुजा कितनी आ गई, एक तो इलेवन है, दूसरी क्या है ट्वेंटी वन है, तीसरी क्या है एन है, ये तीनों आ गई। ठीक ठीक है, अब क्या कहना उसका क्षेत्रफल कितना होगा, वही एरिया निकालो दोनों का। अगर मैं पेरीमीटर निकालूंगा तो थर्टी टू आएगा ना, थर्टी टू आया, इसका एस निकालूंगा तो इसका आधा हो जाएगा सोलह। एरिया देखो, एरिया कितना आ जाएगा, एरिया आएगा सिक्सटीन मल्टीप्लाई सोलह में से ग्यारह गए तो पाँच, सोलह में से इक्कीस गए, सॉरी सॉरी इक्कीस नहीं है, एक तो है पाँच, ठीक है, ये पाँच आएगा। ठीक है, सोलह में से ग्यारह गए तो पाँच, सोलह में से पाँच गए तो कितना आया ग्यारह, और सोलह में से आठ गया तो कितना बचा, आठ बचेगा। यहाँ से अगर मैं बाहर लूँ तो कितना आएगा, यहाँ से चार बार आ जाएगा, यहाँ से टू बार आ जाएगा। ठीक है, और रूट में कितना आएगा, रूट में कितना आएगा, ठीक है, तो आया कितना है, आया है एट रूट थर्टी सेंटीमीटर का square, option number A correct answer है। ठीक है, तो अपन क्लास को यहीं ऑफ करते हैं। आप चैनल को लाइक करो, चैनल शेयर करो और चैनल सब्सक्राइब करो। Thank you everyone.